असलाम अलेकुम जी और वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग बिस्मिलाई रमान रहीम तो अल्ला का नाम लेकि आज का दिन शुरू करते हैं आज का दिन बहुत ही स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज मैं जा रहा हूं फर्स टाइम अपनी यूनिवर्सिटी ऑनलाइन वगारा तो मैंने सेशन्स बुक किये थे लेकिन आज हमारी फिजिकल ओर्येंटेशन है और इदर अजी सुबा सुबा का टाइम तो मैं निकला था अपने घर से रेडी होके और अब मैं इस टाइम वाक कर रहा हूं मैंने का आप थोड़ा सा स्ट्रीट का व्यू इंजॉई करें और इफरीफिंग बसेज टीउब्स वीकेंड पे तो इवन पूरी राज जो है पबलिक ट्रांसपोर्ट बंद नहीं होती तो इदर बच्चा बुढ़ा चाहे कोई यंग है चाहे कोई ओल्ड है वो लोग बस निकल पड़ते हैं पैदल अपने अपने कामों पे जॉब्स पे को परड़ा हो तो इदर अच्छा आज आज डिसाइड़ टो गिवा लिटल ट्रीट टो माइसेल्फ के मैं यहां से कॉफी लोगा वैसे तो मैं ड्रेक फास्ट घर ही करता हूं लेकिन मैंने का चलो यार आज जो है बाहर से कॉफी लेते हैं कॉफी नजुआ करते हैं इदर मैं अच्छे कुछ जूसिस वखेरा लगे हुए है आइस टी लगी हुए है और यह ब्रेड रन सैंविचे का सेक्शन है लेकिन मैं सैंविचे बाहर से नहीं लेता है मैं खुद ही बिनाता हूं बाहर से मेरा सिर्फ कॉफी होता है कि मैं कॉफी ले लूँ और आई कीप ऑन ट्र ट्राफिक रुकी हुए है इदर आपको ना वेट करना पड़ता है जब आपका सिगनल ओन हो वॉकिंग वाला तब यू हाफ टू वॉक और इस तरह हर ट्यूप स्टेशन के साथ कोई ना कोई आइकॉनिक चीज होती है जैसे कि एडवर्ट 7 का स्टैचू है इदर चैलेंज अगर आप ट्रेंड थोड़ी सी नज्वाए करें मैंने आप लोगों से पहले भी शेयर किया था कि अगर आप नॉर्मल अगर आपको कोई जल्दी नहीं है तो यू हाफ टू स्टैंड ऑन दा राइट साइड अफ दी एसकिलेटर लेकिन अगर आपको कोई जल्दी है तो ल आपको कुछ नया एक्स्प्लोर करने को कोई फूड कोई ब्रैंड हमेशा मिल जाता है तो आप वाक करते हुए और वेट करते हुए देख सकते हो कि वाट इस हैपनिंग अराउंड दस सिटी अकसर लोग यहां पर आपस में भी कम्यूनिकेट कर लेते हैं कि वह सही जगा प चैलेंजी ट्रेंड की जर्नी हुई हमारी खतम और अब वी और वाकिंग टोवर्ड्स लंडन ब्रूम्सबेरी गौज स्ट्रीट पे मैं उतरा था यहां से फोर मिनिट्स की वाक है आपको वाक एंजॉय कराते हैं स्टेशन एंजॉय कराते हैं ताके अच्छा इस व्लॉग में तो let us have a look around the city तो मैंने सोचा कि आज आपको city जादे explore कराते हैं इस तरह यहां पे जगा जगा you have cycles इसको आप rent करके around the city घूम सकते हो you just have to pay by your card और google पे and you are good to go to have a cycle मतलब अकर आपको बाद cycle नहीं भी है तो you can have a cycle ride just pay it and enjoy it इसी street से मेरे university की campuses start हो जाते हैं और आपकी screens की left पर जो आप देख रहे हैं this is the first building जो reception है जहां से आप enter होते हो और यह देखें जी बड़ी खुब्सूरत से street है और everybody is minding their own business university में आ चुका था और document scan करने के बाद सबसे पहले मिला मुझे मेरा student ID जो के is very important उसके बाद उन्होंने मैं का कि आप लोग कुछ refreshments ले लें तो refreshments लेके हम लोग lecture hall में आ गए जहां पर सारी orientation वगएरा होनी थी और time to time they were serving us with the brownies, coffee, chai, जिसको जो चाहिए उसके बाद थोड़ी सी फिर break हुई तो हमने cups वगएरा बाहर रख दी है उदर भी कुछ खाने की चीज़ ने थी और cafe से भी आप कुछ ले सकते हो that is free of cost, again मैं कुछ नहीं लोगा क्योंकि हलाल हराम का बहुत ख्याल करना पड़ता है फिर हम लोगों ने इनके different departments visit किये like student affair, finance affair और explore किया कि how is the campus, the campus was so warm बाहर तो बहुत ठंड होती है लेकिन यहां पे बैठके बहुत कूजी feeling आ रही थी मैं यही सोच रहा था कि free time में इदर बैठके कुछ पढ़ लिया, assignment बना ली there were so many magazines और अब हमारा जाने का time होता है और बहर सुटा है okay guys, so हमारा session खत्म हो गया और अभी हम थोड़ा सा London explore करेंगे और I have met some of my course mates, जो के मेरे class fellows भी होंगे उदर और हम उनका experience देखते हैं so, I am having trouble in calling your name Shakreen okay, let's meet Shakreen from London Shakreen, hold my phone and just record how was your experience yeah, so this was my first day in university okay, hi, so this is Shakreen from India and this was my first day in the university and I made these two amazing friends here and this Haroon and Hassan so, we are just meeting for the first time and we are trying to explore our university and areas around the university so first day at the university was like, you know, quite refreshing and people were so helpful and so lovingly they met us and there was so diversity, I could see people from all different nations, from different courses it was overall a fun experience and I think I should give my phone to Haroon he is from Turkey so, we can share his experience hello, hello everyone yeah, it's recording introduce yourself and share your experience okay, I am Haroon from Turkey and to be here and to pursue love in this beautiful city is really exciting for me it's fun and it's my first abroad experience I am all alone I was nervous before this event and I feel really relieved after meeting my new friends and my new teachers, tutors and I will look forward to this journey yeah, that's it okay so guys, this was all for today and definitely I am going to share my experience in the voiceover and now we'll explore the area and we'll find something halal to eat and I'll catch you over there bye bye see it's halal see it's halal so, here we'll come back to the streets and we'll walk towards our banjo even though we'll walk towards our tube stations in the whole day this is amazing hi, say hi and then we're both posing for the camera and the night that was a little bit enjoy the night how a camera was, a little bit which is time to come back please feel with it oh, this is all the way ट्यूब स्टेशन के नेरबाइ वाला एरिया है देखें सब लोग इतना इंजॉई कर रहे हैं अपने कामों से फ्री हो के लोग घर जा रहे हैं देर हैविंग फन गॉसिप तो आप लोग भी थोड़ा सा इंजॉई करें लोगों के साथ चलें जी दुबारा ट्रेन लेते हैं और चलते हैं घर की तरफ और यहाँ पे हमें मिल गई फ्री न्यूस पेपर एंड मैगजीन तो हमने उठा ली पढ़ने के लिए और अब चलते हैं घरों को मुझे इमीद है आज का व्लॉग आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा प्लीज लाइक इट सब्सक्राइब इट और शेयर इट अल्सो राइट कमेंट्स आपको व्लॉग कैसा लगा कोई भी सजेशन हो कोई आप लोग जगह एक्स्प्लोर करना चाहते हो थ्रू मा में आप गुमनी होगे है फेथ अगर आप फिस्ट ताइम आ रहे हो अल्यू नीड इस अस्टेबल इंटरनेट कनेक्शन और सम एप्स लाइप सिटी मैपर और ट्यूब माप्स ताक्या आप नवीगेट कर सको वी हब बोड़िड ओन ट्रेन विदिन 35 मिनट्स विल बी अट होम तो इन्शाला बहुत जल्द आपके साथ मुलाकात होगी तब तक प्लीज मेरी विडियो को लाइक करो और अल्ला हाफिज अपना बहुत सारा ख्याल रखो बाई बाई